अगरवाल जी जो मीडिया पैनलिस्ट है बाट पासे इसे बाचीत करेंगे कि जो चुनावी समर चल रहा है चुनावी जो रण की रण भेरी बच चुकी है उसमें किस तरह का माहौल है और कहां किसका पलड़ा भारी है में सबसे पहले हमार साथ जुडने के लिए बहुत बहुत धना थेंकियो में क्या लगता है कि राइस्थान में जिस तरीके से चुनावी सरगर्मिया तेज हैं तो किसका पलड़ा भारी है किसका हलका है कहां कमिया है कहां ज्यादा बढ़ोतरी है लेकि निश्चित रूप से पल्लड़ाइगी तो बात ही नहीं है क्योंकि हम तो यह कह रहे हैं और जन्ता हमें पूरा विश्वास दिला रही है कि कॉंग्रेस मुक्त देश ही नहीं कॉंग्रेस मुक्त राजस्थान भी होने वाला है तो पलड़ा तो बीजपी का ही भारी है, सब को पता है, क्योंकि जिस प्रकार से राजस्थान में भै ब्रश्टाचार और आतन का अत्याचार का जो अड़्डा, कॉंग्रेस साल के सर्शनकार में पिछले पांच वर्षों से रहा, उसका जनता एक सबूत है, तो हम उली जनता के सबूतों के आधार और भारतिय जनता पार्टी की विचारधारा, और हमारे देश के यश्वस्वी प्रधान मंत्री, और हम सब मात्र शक्ती, क्योंकि मैं मात्र शक्ती साती हूं, नारी शक्ती साती हूं, तो मात्र शक्ती के भाई, नरेंद्र मोधी की विचारधारा, उ सबसे आगे पाइदान पर आकर के भारते जन्ता पार्टी और हमारे देश के प्रधान मंत्री मोदी जी को एक बार पुने खुब आश्रिवात देने वाली है मैं जिस तरीके से बिना किसी फेस के चुनाव लगा जा रहा है इस बार कि बिना किसी मुख्यमंत्री के फेस के चुनाव लगा जा रहा है तो क्या कहीं कोई फेस की कमी है या फिर कोई मजबूत उमीदवार सामने नहीं आ रहा है देखे ही भार्द्य जंता पार्टी में तो फेज की कमी होई नहीं साती है क्योंकि भार्द्य जंता पार्टी वे पार्टी है जो विजारदार आधार Barnes하ith was और पारिफ रा दूसरी बात जो मुख्य मंत्री का चेहरा है, वो कोई विशे ही नहीं है, क्योंकि हमारे पास तो बहुत सारे मुख्य मंत्री है, और हमारे जो देश के प्रधान मंत्री है, वो ऐसे प्रधान मंत्री है, जो हमारा राज्यसान और देश ही नहीं, उनका जो नेतरत है, आज पूरे विश्व इस तर पर भी सिवकारा जा रहा है तो हम भार्तिय जंता पार्टी के पास कोई मुख्य और रहा है और विजय प्राप्त करने की और है